नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, प्राचीन मान्यताओं के अनुसार महाशिवरात्रि के दिन शिवजी अपने निराकार रूप से साकार रूप में प्रकट हुए थे, यानी कि एक विशालकाय अग्निलिंग के रूप में प्रकट हुए थे। इस अग्निलिंग का तेज हजारों सूर्य के समान था। इस शिवलिंग के प्रकट होने के पश्चात ही समस्त ब्रह्मांड ऊर्जा से भर गया था। सर्वप्रथम इस शिवलिंग की पूजा भगवान विष्णु और ब्रह्मदेव ने की थी और तभी से इस दिन को भगवान शिवजी के जन्मदिन के तौर पर भी मनाया जाता है। शिवरात्रि का यह व्रत ब्रह्मांड की शुरुआत में सर्वप्रथम मां लक्ष्मी ने रखा था। उसके पश्चात सरस्वती, इंद्र की पत्नी रति और गायत्री ने भी रखा था। एक मान्यता के अनुसार भगवान शिव और मां पार्वती का विवाह महाशिवरात्रि में ही हुआ था। इसी कारण महाशिवरात्रि में रात भर जागने की प्रथा है। दोस्तों, भगवान शिव अपने भक्तों पर सदैव कृपा बरसाते हैं। उन्हें तो एक लोटा जल से भी प्रसन्न किया जा सकता है, लेकिन जो भी भक्त महाशिवरात्रि की रात को जागकर शिव जी की आराधना करते हैं, उन पर भगवान शिव की विशेष कृपा बरसती है। इसके साथ ही दोस्तों, शास्त्र में कुछ ऐसे कार्यों के बारे में बताया गया है जिन्हें महाशिवरात्रि के दिन करना वर्जित माना गया है। इन कार्यों को करने से भगवान शिवजी आप पर क्रोधित हो सकते हैं। तो आइए दोस्तों, बिना देरी किए जान लेते हैं ऐसे वह कौन से कार्य है जो महाशिवरात्रि के दिन किसी भी मनुष्य को करने नहीं चाहिए। पर उससे पहले दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही वीडियो को एक छोटा सा लाइक जरूर करें। सबसे पहली बात है स्त्री का अपमान। दोस्तों, भगवान शिव को सभी ग्रंथों में एक अच्छे पति के तौर पर दर्शाया गया है। भगवान शिव और मां पार्वती का रिश्ता संसार का सबसे पवित्र रिश्ता माना जाता है। भगवान शिव और मां पार्वती का अर्धनारीश्वर रूप नारी शक्ति का प्रतीक है। अतः भगवान शिव को यह कतई पसंद नहीं है कि कोई पुरुष किसी स्त्री का अपमान करे या किसी स्त्री के साथ दुर्व्यवहार करे या उसके साथ धोखा करे। पुराणों के अनुसार जो भी मनुष्य महाशिवरात्रि के दिन किसी स्त्री का अपमान करता है, चाहे वो उसकी माता हो, पत्नी हो, पुत्री हो या अन्य कोई स्त्री हो, ऐसे व्यक्ति पर शिवजी कृपा नहीं बरसाते हैं। शिवजी की नजरों में ऐसा पुरुष दंड के ही पात्र होता है। दूसरी बात, गुरु का अपमान। देवादिदेव महादेव को आदि गुरु कहा जाता है। वे समस्त संसार के सबसे पहले गुरु है। उन्होंने ही संसार को योग का ज्ञान दिया है। इसलिए महाशिवरात्रि के दिन अपने किसी भी गुरु का अपमान ना करे, उनके चरण छूकर उनसे आशीर्वाद अवश्य ले। तीसरी बात, देर तक सोना। महाशिवरात्रि के दिन देर तक सोना अशुभ माना गया है। सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करके शिवजी के मंदिर में जाकर भगवान शिव की पूजा अवश्य करें। जो लोग महाशिवरात्रि के दिन देर तक सोते हैं, स्नान नहीं करते हैं, उन पर शिवजी की कृपा नहीं बरसती है। चौथी बात है धन का लोभ। महादेव बैरागी है, उन्हें किसी भी प्रकार के धन का लोभ नहीं है। इसलिए आपको भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए धन धान्य या संपत्ति की आवश्यकता नहीं है। अगर आप सच्चे मन से शिवजी को एक बूंद भी चढ़ाते हैं, शिवजी आप पर प्रसन्न हो जाते हैं। महाशिवरात्रि के दिन किसी भी प्रकार का धन का लोभ ना करे। यह दिन आपको भगवान शिव की तरह ही बिताना है। इसके विपरीत अगर आप इस दिन किसी गरीब को लूटते हैं या किसी के साथ पैसे को लेकर धोखेबाजी करते हैं तो आपको शिवजी के प्रकोप का ही सामना करना पड़ सकता है।
पांचवी बात, फायदा उठाना। महादेव को भोलेनाथ कहा जाता है क्योंकि वे सभी प्रकार के मनुष्य पर समान कृपा बरसाते हैं। इस दिन यदि कोई व्यक्ति किसी कमजोर या गरीब व्यक्ति का फायदा उठाता है या उसे जानबूझकर किसी प्रकार का कष्ट देता है तो शिवजी ऐसे मनुष्य को दंड अवश्य देते हैं। छठी बात है पशु की हत्या। भगवान भोलेनाथ पशुपतिनाथ है। वे समस्त संसार के सभी पशुओं के पालनहार है। उनके सामने पशु, मनुष्य, देवता और दानव सभी एक समान है। अगर कोई मनुष्य महाशिवरात्रि के दिन पशु के प्राण हर लेता है या किसी पशु या प्राणी के ऊपर अत्याचार करता है तो उसे महादेव के क्रोध का ही सामना करना पड़ सकता है। इसलिए इस दिन किसी भी पशु के प्राण ना ले, साथ ही मांसाहार के सेवन से भी बचे। सातवीं बात, प्रणय करना। महाशिवरात्रि का दिन रात भर जागकर शिवजी की पूजा करने का है, शिव मंत्रों का जाप करने का है, इसलिए यह त्याग का दिन है। अगर महाशिवरात्रि की रात कोई पति और पत्नी अपनी शारीरिक संतुष्टि मिटाने के लिए प्रणय क्रिया करता है तो वे महादेव की कृपा से वंचित रह जाते हैं। इसलिए महाशिवरात्रि के दिन कोई भी ऐसा अपवित्र कार्य ना करे जो शिवजी को क्रोध दिलाता हो। तो दोस्तों, ये थे वो सात काम जो महाशिवरात्रि के दिन मनुष्य को नहीं करने चाहिए। अगर यह वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, कमेंट में हर हर महादेव अवश्य लिखें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।